DAV class six social science chapter 18 Deccan and South India, इस चैप्टर का सॉल्यूशन करेंगे हम आज। डियर स्टूडेंट, चैनल पर math, Hindi, science, social science, Sanskrit सभी सब्जेक्ट के वीडियो अवेलेबल हैं। आप एक बार वीडियो की डिस्क्रिप्शन, प्लेलिस्ट या कमेंट्स को चेक कीजिए, आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले हमारे पास something to know. Something to know में फर्स्ट है हमारा ए पार्ट है इसका, tick the correct option. Correct option को हमने टिक करना है। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है the capital of Chalukya was. Chalukya की जो कैपिटल थी वो कौन सी थी? मदुरई, तंजावुर, वातापी, अमरावती। तो इसका आंसर होगा वातापी। जो कैपिटल ऑफ चालुक्य क्या थी? वातापी थी। सेकंड है in which state are the Ajanta caves situated. जो अजंता की गुफाएं हैं वो कौन सी स्टेट में है? तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र। तो इसका आंसर होगा महाराष्ट्र। अजंता और एलोरा की जो गुफाएं हैं वो महाराष्ट्र में हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका क्वेश्चन नंबर थ्री है the powerful ruler of North India who was the contemporary of both King Pulakeshin II and Mahendravarman was. ऐसा कौन सा नॉर्थ इंडिया का जो राजा था जो किंग पुलकेश, पुलकेशिन टू और महेंद्र वर्मन का कंटेम्परेरी था? तो इसका ए है समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, अशोक और हर्षवर्धन। तो इसका आंसर होगा हर्षवर्धन। फोर्थ है the most famous rock cut Rath temple build by the Pallava ruler can still be seen in. जो पल्लव रूलर ने रॉक कट रथ टेम्पल जो बहुत ही फेमस था बनवाया था वो अभी भी कहाँ देखा जा सकता है? पुदुचेरी, तमिलनाडु, ओडिशा, मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर होगा तमिलनाडु। फिफ्थ है which one of the following was a local assembly of the merchant during the Pallava rule. जो पल्लव, पल्लवों का जो राज्य था उसमें जो मर्चेंट की लोकल असेंबली को क्या कहते थे? सभा, नगरम, उर, पंचायत। तो इसका आंसर होगा नगरम। इसका बी पार्ट है फिलिंग द ब्लैंक्स। ब्लैंक्स को हमने फिल करना है। फर्स्ट है dash was the most famous Chalukya king. सबसे जो फेमस चालुक्य किंग था उसका नाम हमने बताना है, तो वो था पुलकेशिन टू। पुलकेशिन Pulakeshin two was the most famous Chalukya king. Second है dash was a local assembly of the Brahmin land owners. जो ब्राह्मण लैंड ओनर्स थे, यानी कि जो ब्राह्मण थे जिनके पास ज़मीनें थी, उनकी लोकल असेंबली को क्या कहते थे? तो इसका आंसर होगा Sabha. S A B H A, Sabha was local assembly of Brahmin land owners. Third है नरसिंह वर्मन सक्सीडेड। नरसिंह वर्मन वो किसके बाद राजा बना था? तो वो अपने पिता महेंद्र वर्मन के बाद राजा बना था। तो इसका आंसर होगा महेंद्र वर्मन। महेंद्र वर्मन। फोर्थ है Papanath temple was built in the year. जो पापनाथ टेम्पल था वो कौन से ईयर में बनाया गया था? तो इसका आंसर होगा सिक्स एटी सी ई। और फिफ्थ है Pallava gain power in south after the decline of dash kings. जो पल्लव थे वो पावर में कब आए थे, किसके डिक्लाइन के बाद आए थे, यानी कि कौन किस किन का डिक्लाइन हो गया था, यानी कि कौन सा जो राज्य है वो कमज़ोर पड़ गया था, समाप्त हो गया था, उसके बाद पल्लव पावर में आए थे, तो वो थे Satavahana. Satavahana king S A T A, Satavahans जो किंग थे उनके कमज़ोर पड़ने के बाद, उनका ख़त्म होने के बाद पल्लव के पास पावर आई थी। सी पार्ट है मैच द फॉलोइंग, हमने मैचिंग करनी है। फर्स्ट है हमारे पास नरसिंह वर्मन। नरसिंह वर्मन की मैचिंग होगी डिफीटेड पुलकेशिन टू। जो नरसिंह वर्मन था उसने पुलकेशिन टू को हराया था, तो इसका ई से मैचिंग हो जाएगी। दूसरा है महेंद्र वर्मन। महेंद्र वर्मन कौन थे? एक पल्लव किंग थे, तो इसकी हो जाएगी डी के साथ मैचिंग। पल्लव किंग्स ने क्या किया था? पल्लव किंग ने रॉक कट होल्स बनवाए थे, तो इसका ए के साथ मैचिंग हो जाएगी। फोर्थ है अलवर्स। अलवर्स कौन थे? डेवोटी ऑफ विष्णु, यानी कि विष्णु की वो पूजा करते थे, विष्णु के जो भक्त थे उनको अलवर्स कहा जाता था, तो फोर्थ की हो जाएगी सी के साथ मैचिंग।
नयनार्स कौन थे? नयनार्स थे जो भगवान शिव थे, उसकी पूजा करते थे, उसके भक्त थे, तो डेवोटीज ऑफ शिवा। तो इसकी हो जाएगी मैचिंग बी के साथ। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।